नमस्कार, हाई विवर्स, रेसिपी कल्यानीज में आपका फिर से स्वागत है विवर्स हम अक्सर सुनते हैं कि आलमंड को रात भर भिंगो कर और इसके छिलके उतार कर खाने चाहिए पर ऐसा क्यों? आईए इसके बैग्यानिक कार्णों को जान लेते हैं बादाम के उपर जो भूरे रंग का छिलका होता है उसमें टैनिन पाए जाते हैं यह पोशक तक्तों के अपसोसन को रोकता है इसलिए इसको अलग करना आवैसक हो जाता है और वह तभी होगा जब उसे पानी में भिंगों का रखा जाए दूसरे पानी में भूगे हुए बादाम अपने पोशक तक्तों को आसानी से रिलीज करता है और यह आसानी से डाइजेस्ट भी हो जाता है और पाचन क्रिया में मदद भी करता है भींगों हुए बादाम लाइपोस नामक एंजाइम को इजी रिलीज करता है जो फैट के डाइजेशन में साहाइक होते हैं आलमंड एक सूपर फूड है और यह बच्चों और बूरों को अबस सखाने चाहिए मगर हाँ इसको राद बढ़ भींगो कर और इसके चिलके उतार कर जब आप लंबे सफर में जा रहे हो तो आलमंड को राद बढ़ भींगो कर इसके चिलके उतार कर एक गीट लोग पैकेट में भर ले ये आपके सफर में भूख को मिटाने और उर्जा देने में सहायक होंगे आलमर्ज के फायदों को आप description box में देख सकते हैं तो viewers अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे आप लाइक करें अधिक से अधिक सेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद सब्सक्राइब करने के लिए नीचे लाल रंग में लिखे सब्सक्राइब को क्लिक कर दें उसके बाद बेल की जो आइकन आती है उसे भी क्लिक कर